हलो फ्रेंड्स फाइन टेलर में आपका स्वागत है आज हम सूट पर सूट रपकर कटिंग करना सीखेंगे उसके लिए हमने यह कापर ले लिया है देखें इसे हम इस तरह से फोर φोल्ड करके रखेंगे देखिए इस तरह से हमें फोर फोल्ड करके रखना है बचा हुआ कपड़ा एक तरफ रख देना है हमें जितना चाहिए उतना इस तरह से लेकर फोर फोल्ड कर देंगे अभी हम इस हिस्से में नीचे का पाट रखेंगे हम इस तरह से उल्टी कुर्ती को इस तरह से मोड कर इस तरह से रख लेंगे नीचे इतनी जगह चोड़ देंगे मोडने के लिए दिखें इस तरह से हम उटा मन करने के लिए इतनी जगह चोड़ देंगे और इस तरह से अच्छे से हम सूट को इस तरह से रख देंगे अब हम यहाँ पर साइड में भी ओटा मन के लिए इतना कपड़ा छोड़ेंगे देखे हमने इस कपड़े को इतना छोड़ दिया है और इस तरह से लाइन कर लेंगे अब हमें यहाँ पर जितना कट है न हमारा वह ओटा मन करने का वहां तक इतनी जगह चोड़ेंगे अब आगे से हम बिल्कुल कपड़े के हिसाब से रखेंगे क्योंकि हमने सिलाई का अलग से रखना नहीं है हमने कुर्ती को उल्टा करके रखा हुआ है तो हम इस तरह से बस लगा देंगे सिलाई की जगह चोड़ने के हमें जरूरत नहीं है अभी हमें ये सीधा रखना है और इस तरह से हमें देखें सिलाई की जगा छोड़ने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये ओलरेडी सिलाई से इतना बाहर है तो हमें इस तरह से अच्छे से नाप कर यहां पर दोर लेना है देखें ये हमने ड्रॉ कर लिया है अभी हम सिलाई की भी जगा छोड़ेंगे यहां पर इस तरह से ये हमारा सोलडर हो गया है देखें अभी हम गले के लिए इतनी जगा सिलाई के लिए छोड़कर इस तरह से निसान लगाएंगे यह जो जगह है वो सिलाई में चली जाएंगे इसलिए हमें यहां पर सिलाई की जगह छोड़नी है अभी हम आगे के गले की निशान कर लेंगे आगे के गले का देखें इस तरह से अब भी हमने पंच गड़ा ही रखना है तो यहां पर भी हम निसान लगा लेंगे तो इतना ही गला होगा देखिए इस तरह से अब हम सिलाई के जगा चोड़ देंगे कि हमें इतना चछोटा काटना है वह इस सब्साइस बुचाइब बढ़ुत बनने के बाद बनता है पर अबfel काटना नहीं है यह अम हम नहीं काटनाहे देखि यह सम काटेगे अब काट लेते हैं देखि यह स्वार दर हम इस टरह से काट लेंगे स्लीव का कटिंग कर लेंगे इस तरह से अभी इस तरह से हम सूट का कटिंग कर लेंगे जहां पर हमने निसान लगाया है वहीं पर हम इस तरह से अच्छे से कटिंग कर लेंगे पमेरल दी ततिक हो स्प texting जाने ओंदिकर तधना सेटेंड यहां कि तो दर काती हैं अब एक हम पीछे गला से जाथकी widgets यहां से काटेंगे आगे का गला पीछे के कंई बढ़ा यहां से वहीं में 17 अब यहां सेकाटेंगे और आगे का फिल से काटेंगे यह पीछे का हिस्सा त्यार हो गया अब हम यह आगे वाले गले को फिल से इस तरह से अच्छे से मोड कर रखेंगे अभी हमने यह जो निसान लगाया है वहां पर यह अंदर वाला निसान है वहां काटेंगे देखें इस तरह से यह हिस्सा है वह सिलाई में चला जाएगा और अभी हम यह स्लीव की जगह पर थोड़ा आगे के हिस्से में थोड़ा ज्यादा स्लीव को काट लेंगे इस तरह से गहरा ही दे देंगे इसकी वाज़े से जो हमारे खोल पड़ती है वह खोला नहीं पड़े गए आपे और फिटिंग बहुत ही अच्छा आएगा देखें इतनी आधे हिंच इतनी गहराई देनी है स्लीव में सिर्फ आधे हिंच इतनी यह आगे और पिछे के हिस्सा तैयार हो गया है अब हम आस् है यह बचा हूँ कपडा है उसमें से हम स्लीव का कटिंग करेंगी यह डवल فोल्ड है अभी हम फोर फोल्ड कर लेंगे तेंट इस तरह से चार बार मोर्ड कर अब हम यह पर स्लीव 95 लिखेंगे हम ब्लू कि एसलीव में यह डिजाइन चाहिए मैं हैं इसे यहीं से कट करें देखे जो हमने फोरफोल्ड किया हुआ है वहां पर इस तरह से हम स्लीव रख देंगे इतनी जगह छोड़ देंगे ताकि हम बाई को मोड़ सके अभी हम स्लीव को इस तरह से अच्छे से बिठा देंगे अभी हम इस तरह से कपड़े को आगे लेंगे ध्यान रखना है कि हमारी स्लीव एकदम अच्छे से रहे और अब हम यहां पर से ऐसे स्लीव को जहां पर सूट में स्लीव जहां पर सिलाई लगाई हुए वहां पर इस तरह से रखकर अच्छे से निशान लगा लेंगे इतना हिस्सा हम वहां पर बाद में यहां से कपड़ा लेकर जोड़ देंगे अभी हम यहां से कपड़ा लेकर जोड़ देंगे पर अभी हम यह जो स्लीव है उसका कटिंग कर लेते देखें यहां पर इस तरह से निशान लगा लेते हैं अभी हम यह जो निस्तान लगा है उतना कटिंग कर लेते हैं देखें इस तरह से हमें इसे अच्छे से काट लेना है अभी यह स्लीव का कटिंग हो गया अभी यह जो डबल फोल्ड किया हुआ है वहां पर इस तरह से हम काट लेंगे अब यह जो बचा हुआ हिस्सा है वहां से हम यह जो स्लीव हमें छोटी पड़ी है वह हम यहां से काट लेंगे देखे इस तरह से हम इसके उपर रख लेंगे ताकि एकदम पर्फेक्ट माननाप से स्लीव कटें अभी देखे यह स्लीव हम फिर से यहां रख लेंगे और इसे अच्छे से इस तरह से निशान लगा लेंगे अभी हम इसे यहां से इस तरह से काट लेंगे अब हम यहां से बीच में काट कर ताकि यह चार हिस्से हो जाएंगे इसके देखे यहां पर इस तरह से सिलाई लगा लेनी है दोनों ही साइड इस तरह से सिलाई लगा लेनी है यह हमारी स्लीव रेडी हो जाएगे अब हम सिर्फ आगे के हिस्से में थोड़ी सी गहराई दे देंगे तो उसके लिए हम इस तरह से स्लीव को पहले बीच में से काटेंगे तो उसके लिए हम पहले इस तरह से बीच में इस तरह से थोड़ा सा नोच दे देंगे अब देखिए यह आगी का हिस्सा है वहां पर हम इस तरह से थोड़ी सी गहराई देगे यह आधे इंच की गहराई दिये हुए है देखिए अभी देख सकते हैं इतनी सी हमने गहराई दे दिये यह हमारे स्लीव का कटिंग हो गया अभी हमारा पूरा सूट कटिंग हो गया अगर आपको ये वीडियो परसंद आई हो तो लाइक कीजिए शेर कीजिए और फाइंड डेला चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थेंक यू